चीन दुनिया में मचायेगा भयंकरत तबाही किसी भी देश पर बरस सकती है मौत कीश्टन का चीनी रॉकेट हुआ कंट्रोल से बाहर जाइना की हरकत से दुनिया में मच गई खलबली दोस्तो चीन जमीन के बाद अंतरिक्ष में बड़ी साजिशे कर रहा है अमेरिकी स्पेस एजनसी नासा को जटका देने के लिए चीन तेजी से काम कर रहा है नासा ने चीन की करतूत को उजागर करते हुए दुनिया को ये बताया चीन चान पर कबजे की साजिस रच रहा है चीन में अमेरिका को पशाडने की इतनी जल्दी है कि वो आनन फानन में रॉकेट लांच कर रहा है और चीन के ये राकेट चाइनीज माल की तरह ही भरोसे के लायक नहीं है अंतरिक्ष में रॉकेट लांच करने में चीन कई बार नाकाम रहा है दुनिया में सबसे बेहितर करने का धिंडोरा पीटने वाला चीन फिर से धर्ती का दुश्मन बन बैठा है इसी के साथ चीन की नाक एक बार फिर कट गई है उसकी चोरी फिर से पकड़ी गई है चीन की इंटरनेशनल बेज़ जती हुई है चीन के स्पेश मिशन के फ्लाब शो के जरीए इतना ही नहीं चीन ने दुनिया की जान भी खतरे में डाल दी है और उसकी वज़े से पूरी दुनिया पर खतरा मन रा चुका है दोस्तोव आप सोच रहे होंगे कि चीन ने अब क्या हरकत की है कि दुनिया भर में हंगामा मच गया है अमेरिका का मूड ओफ हो गया है नासा बेहत परिशान है तो दोस्तो चीन ने एक बार फिर ऐसी ही लॉंचिंग की है लेकिन अपकी बार जिस रॉकेट के गिरने का खत्रा पैदा हो रहा है वह 21 टन का है अगर इतने विशाल रॉकेट का जरासा भी हिस्सा धरती पर गिरा तो तबाही मच जाएगी इस बार इस रॉकेट के जरिये चीन के बन रहे नए स्पेस स्टेशन का हिस्सा भेजा गया है जो वहाँ पर निर्माड कारे को गती देगा चीन ने अपने नए अंतरिक्ष स्टेशन के लिए एक लॉंग मार्च 5B रॉकेट लॉंच किया है लेकिन इस मामले में चीन का ट्रेक रिकार्ड बहुत ही खतरनाक है इसलिए वग्यानिक चिंता में है कि कहीं फिर से या धरती पर तो नहीं गिर जाएगा क्योंकि चाइनीज रॉकेट के साथ पहले कई बार ऐसा हो चुका है और यह महस संयोग है कि प्रत्वी के वायू मंडल से टकरा कर जलने के बाद बचा हुआ हिस्सा गिरने के बावजूद कोई हता हत नहीं हुआ चीन के नए बन रहे स्पेस स्टेशन तियांगों के लिए 21 तन वजनी रॉकेट के लांच किये जाने के बाद अंतरिच पर नजर रखने वालों की नीन उड़ी हुई है इसकी वज़े ये है कि चीनी स्पेस स्टेशन के पहले लैब मॉड्यूल वेंतियान को लेकर गया यह रॉकेट अभी तक डी ओर्बिट नहीं हुआ है और इसी वज़े से यह आशंका बनी हुई है कि यह प्रत्वी पर वापस गिर सकता है एक्सपर्ट ने चेतावनी दी है कि रॉकेट के लिए जो स्टेंडर्ड है उससे खतरा कहीं जादा है खास कर चीन के सेटिलाइट को अंतरिक्ष में ले जाने वाले उसके रॉकेट के डी ओर्बेटिंग का जो खराब इतिहास रहा है उसे देखने के बाद वैग्यानिक पहले किसी भी तरह के दावे से बचना चाहते है आखिर चीन के इस रॉकेट से कितना बड़ा खतरा हो सकता है पहले चीन की वज़े से ऐसा क्या हुआ था जिसकी वज़े से टेंशन बढ़ गई है चीन स्पेस में किस खतरनाक शाजिश को दे रहा है अंजाम कि वो लगातार रॉकेट लांच कर रहा है बारे में हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे जिसे जान कर आप हैरान रह जाएंगे चीनी तकनीकी की दुनिया के सामने खुल गई पोल अंतरिक्ष में ड्रेगन पहले भी हुआ है बुरी तरह नाकाम दोस्तो ये चीन में पोस्ट की गई तस्वीरें थी तस्वीर में एक तरफ चीन के लांग मार्च फाइवी रॉकेट की लांचिंग दिखाई गई थी तो दूसरी और भारत में जलती चिताओं को चीनी भारत का मजा कुडा रहे थे कि हम रॉकेट में आग लगा रहे हैं और भारती चिताओं को वो कहां और हम कहां चीन की इस घटिया सोच और नियत की दुनिया भर में थूथू हुई लेकिन अभी ज्यादा वक्त बीता भी नहीं था कि चीन जिस रॉकेट पर इतरा रहा था वो ही आउट आफ कंट्रोल होकर जमीन सुंगने लगा कुछ समय पहले ही चीन का एक ऐसा ही रॉकेट भारत के आकाश में जलने के बाद माल्दीव के पास हिंद महासागर में गिर चुका है और अब चीन के जिस रॉकेट ने दुनिया भर के अंतरिक्ष वैग्यानिकों को टेंशन में डाल दिया है वह है लांग मार्च 5W जिसे की तियांग गोंग स्पेस स्टेशन के लिए रवाना किया गया था चीन का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉंग मार्च 5W Y-3 अपने तीसरे प्रक्षेपण में वहां के लिए पहला लेबोरेटरी माड्यूल लेकर गया है क्योंकि चीन का अंतरिक्ष श्टेशन अपने निर्मान के आखरी चरण में है अंतरिक्ष में सेटेलाइट और मलबो पर नजर रखने वाले विज्ञानिक जोनाथन मैक डॉविल ने इस बात की पुष्ट की है कि 21 तन का निस्क्री रॉकेट कोर चरण में ही और्बिट में है और इसे सक्री रूप से डिया और्बिट नहीं किया गया हौवर्ड स्मित्सोनियन सेंटर फॉर एस्ट्रो फिजिक्स में खगोल भौतिक विज्ञानी मैक डॉविल ने यह भी बताया कि ये अलग हो जाएगा लेकिन पिछले एक्सपीरियन से पता चलता है कि 30 मीटर लंबे मिटल के टुकडों का एक गुच्छा कई 100 किलो मीटर प्रति घंटे की रपतार से जमीन से टकराएगा जिससे बड़ा हाथसा हो सकता है रॉकेट लांचिंग में चीन की नाकामी पहले भी दुनिया देख चुकी है चीन की इन भयंकर गलतियों का खामियाजा दुनिया भर को जेलना पड़ सकता है पहले भी चीनी रॉकेट के चलते भारत पर खत्रा मन रा चुका है दोस्तो आप जानना चाहते होंगे कि चीन ने ऐसा क्या किया था तो ये जानना बहुत जरूरी है कि इसी साल चीन का एक रॉकेट वापस प्रत्वी के वाईयू मंडल में लोट कर भारत के आसमान के उपर जल गया था चीन ने यह रॉकेट चांग जेंग 5B को फरवरी 2021 में लाँच किया था चीन के इस नाकाम अभियान को लेकर पुरी दुनिया ने कड़ा रियक्शन दिया था उस पर आरोब था कि रॉकेट को डी और्बिट करने के लिए उसकी स्कीम बेहत बेकार थी इसकी वज़े से रॉकेट का बहुत बड़ा हिस्सा कंट्रोल से बाहर हो गया उस रॉकेट के जरिये भी चीन ने स्पेस इस्टेशन के लिए ही उसका हिस्सा भेजा था वह रॉकेट करीब 30 मीटर लंबा था 20,000 किलो वजनी उस रॉकेट का जो हिस्सा गिरा था वह प्रत्वी पर गिरने वाला अब तक का सबसे विशाल अंतरिक्ष मलबा था इसका काफी हिस्सा तो वायू मंडल में जल गिया था लेकिन बाकी हिंद महासागर में मालदीव के पश्चिम में गिरा था अंतरिक्ष से आतंक फैलाने में कुख्याद चीन 2020 में भी दूसरे देश के लोगों की जान खत्रे में डाल दिया था तब भी उसने लॉंग मार्च 5B रोकेट लांच किया था जो कंट्रोल से बाहर होकर वापस प्रत्वी पर गिर पड़ा था चीनी रोकेट का यह बेकाबू मलबा पश्चमी अफरीका के आईवरी कोष्ट गंराज के दो गाओं पर गिरा जिसकी चपेट में आकर कई इमारतों को नुकसान पहुँचा था 2016 में चीन का पहला स्पेस इस्टेशन तियांगोंग वन प्रशान्त महासागर में क्रैस कर गया था चीन की ये नाकामिया बताती है कि चीन अपनी जिन तकनीकियों का दावा करता है दरसल उनमें एक्क्यूरेशी रेट बेहत खराब है जो उसके दावों की पोल खोल देती है अमेरिका और रूस के रॉकेट भी हो चुके हैं फेल दोस्तो इतना ही नहीं इंटरनेशनल स्पेस इस्टेशन यानि आई एस एस में खाने पीने और जरूरत की तमाम दूसरी चीजों को ले जा रहा रूस का एक अंतरिक्षयान एक दिसंबर साल 2016 में लाँचिंग के कुछ समय बाद ही जलकर खाक हो गया जब ये हादसा हुआ तो अंतरिक्षयान रूस के परवती तुआ छेतर के करीब 190 किलो मीटर उपर पहुँच चुका था अचानक यान में कुछ खराबी आई और भीसंड तेज धमाके के साथ यान के चीतरे उड़ गए गनीमत रही कि यान अपने रास्ते से भटक कर किसी आबादी वाले इलाके पर नहीं गिरा वरना ये बड़ी तबाही ला सकता था इस यान में करीब 2.6 टन खाद सामगरी के साथ तेल और अन्य जरूरी समाल लदा हुआ था साल 2015 और 2016 में दो साल के अंदर ही है तीसरा मौका था जब रूसी अंतरिक श्यान तकनीकी कमियों की वज़े से लक्ष पर पहुचने से पहले खराब हो गया इसी तरह स्काई लैब में अमेरिका के अर्बो डॉलर लगे हुए थे लेकिन महच चार साल बाद ही स्काई लैब सौर तूफान की चपेट में आकर बरबाद हो गई लाख कोशिशों के बाद भी जब स्काई लैब रिपेयर नहीं हुई तो नासा ने इसके धरती पर गिरने की घोसना कर दी नासा ने कहा कि वो स्काई लैब को सुधारने में नाकाम रहे हैं अब नौ मंजला इस्टील के इस पहार कर धरती पर गिरना कोई रोक नहीं सकता बताया गया कि स्काई लैब भारत पर भी गिर सकती है खबर पाते ही हिंदुस्तानियों की नीन उड़ गई लोगों ने यहां तक कहना शुरू कर दिया था कि अब धरती की उल्टी गिंती शुरू हो गई है कहा तो यहां तक जाता है कि कई गाउं में लोगों ने अपनी जमीन जायदाद बेच कर पैसा अपने एशो अराम की उन चीजों में खर्च करना शुरू कर दिया था जिनके लिए उनके मन में हसरते दबी रहती थी लेकिन जिन्हें वो चाहकर भी पूरा नहीं कर सके थे भारत में खौफ इसकदर था कि इस स्काई लैब की चर्चा बच्चे-बच्चे की जुबान पर छागई लोग इसकदर डरे थे कि घर के बाहर सोने वाले लोग घर के अंदर सोने लगे थे इस बीच 12 जुलाई 1989 की वो तारीक भी आ गई जिस दिन स्काई लैब धरती पर गिरना था भारत के सभी राज्यों की पुलिस हाई अलर्ट पर थी लेकिन नासा अनुमान के मताबिक इसकाई लैब का मलबा औस्ट्रेलिया और भारत के बीच हिंद महासागर में गिरा इससे किसी तरह की जनहानी नहीं हुई लेकिन इस बार चीन की गलती का खाम्याजा किसी भोगना पड़ेगा ये कोई नहीं जानता